नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 23 अक्टूबर 2022 के डेली News Analysis और साइंस एंड टेक न्यूज में आपका स्वागत है। आज चूंकि संडे है तो एडिटोरियल आज छपता नहीं है। इस कंटेक्स्ट में एक जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है वो ये है कि रोहिंग्या डिटेंशन सेंटर के रिस्पेक्ट में जो भी करस्पॉन्डेंस होम मिनिस्ट्री ने लिखा था दिल्ली की सरकार को, उसके रिस्पेक्ट में जब आरटीआई में इंफॉर्मेशन मांगी गई तो इस इंफॉर्मेशन को देने से मना कर दिया यूनियन होम मिनिस्ट्री ने। तो इस पूरे मुद्दे को थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। रोहिंग्या डिटेंशन सेंटर्स के रिस्पेक्ट में जो इंफॉर्मेशन है वो सीक्रेट है as per union home ministry. तो ये क्या न्यूज़ है इसको समझेंगे। उसके बाद Saudi crown prince Mohammed bin Salman India आने वाले हैं और इंडिया में वो मोदी जी के साथ ही फिर बाली जाएंगे, जो कि बाली में 15 से 16 नवंबर को जी ट्वेंटी की मीटिंग है। फिर उसके बाद फिकी ने बोला है कि हमारे देश में जिसको पैलिएटिव केयर की जरूरत है, बूढ़े लोग होते हैं ना, बूढ़े लोगों को इलाज वगैरह की जरूरत होती है, केवल जितनों को जरूरत है उसमें से 1 से 2% के पास ही ओवरऑल पैलिएटिव केयर एप्लीकेबल है, मतलब अवेलेबल है। जापान और ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पे सिक्योरिटी पैक्ट साइन किया है। चाइना को टारगेट करते हुए किसी ने चाइना का नाम नहीं लिया, बट सिक्योरिटी पैक्ट से पता चल रहा है कि हाँ भाई this specifically you know with respect to China. फिर next, communist party of China ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया। आपको पता है 5 ईयरली जो कांग्रेस होती है मीट करती है कम्युनिस्ट पार्टी चाइना की, तो वहां पे बातचीत होती है, तो वही यहाँ पे भी रिसेंट मीटिंग हुई, तो उसको लेके अक्सर का न्यूज आती रहती है। फिर साइंस एंड टेक के रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल जो कि मैंने पहले डिस्कस किया था वही यहाँ पे कह लीजिए रिपीट हो रहा है कि क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट करने में ग्रेजिंग एनिमल्स का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। फिर नए ओमिक्रॉन के सब लीनेजेस उभर के आ रहे हैं, इससे नए आप कह लो रिकॉम्बिनेंट्स बन रहे हैं। वो रिकॉम्बिनेंट्स किस हद तक कोविड को बहुत तेजी से फैलाएंगे इसके बारे में तो अभी देखिए ज्यादा पता है नहीं, बट नई रिसर्च के हिसाब से यह जरूर पता चल रहा है कि नए रिकॉम्बिनेंट्स उभर के आ रहे हैं। फिर भैया इसरो का हैवीएस्ट रॉकेट 36 सैटेलाइट्स को लेके यहाँ पे लॉन्च हुआ है। तो ये पर्टिकुलर न्यूज क्या है इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो कुल इतनी न्यूज है। Word of the day under the weather. Under the weather मतलब आप थोड़ा बहुत लो स्पिरिट्स में हो, स्लाइटली अनवेल हो, ठीक है। चलिए पहली न्यूज जीएस पेपर 2 और 1 में population and associated issues, government policies, information on Rohingya detention centre secret says union home ministry in RTI reply. तो भैया कुछ महीनों पहले मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ट्विटर पे अनाउंस किया था कि दिल्ली सरकार को हमने एक चिट्ठी लिख के बोला है कि अभी के लिए जो रोहिंग्या का इलीगल फॉरेनर्स, देखिए रोहिंग्या को इंडिया में इलीगल फॉरेनर्स या इलीगल इमिग्रेंट्स डिक्लेयर किया गया है, तो जहां पे इन रोहिंग्यास को सेटल किया गया है उस पर्टिकुलर लोकेशन को डिटेंशन सेंटर अनाउंस करिए, ऐसा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने दिल्ली सरकार से बोला था।
ठीक है भाई, अब इसी पर्टिकुलर जगह को जहां पे रोहिंग्या रहते हैं, जिसको डिटेंशन सेंटर डेजिग्नेट करने के लिए बोला गया यूनियन होम मिनिस्ट्री की तरह किसको, दिल्ली सरकार को, इसी पर्टिकुलर एरिया के रिस्पेक्ट में अभी एक आरटीआई फाइल हुई और उस आरटीआई में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से डिटेल मांगे गए कि भैया उस चिट्ठी का डेट नंबर क्या था, वो चिट्ठी में क्या लिखा था, कौन सी स्पेसिफिक जगह को आप डिटेंशन सेंटर बनवा रहे हो। तो ये सारी जब इन्फॉर्मेशन मांगी गई आपकी यूनियन होम मिनिस्ट्री से, तो यूनियन होम मिनिस्ट्री ने बोला कि this information is secret under RTI act, हम आपको प्रोवाइड नहीं कर सकते। मैं थोड़े और डिटेल्स यहाँ पे आपको बता देता हूँ। इस पर्टिकुलर रोहिंग्या क्राइसिस को लेकर बड़े ही फ्लिप फ्लॉप्स, बहुत ही यू टर्न हुए। क्या पॉलिटिक्स हो रही समझ में ही नहीं आ रहा। 17 अगस्त को union housing minister Hardeep Singh Puri साहब ने ट्वीट किया कि भाई जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वाले जो फ्लैट है ना दिल्ली के बाहर बकरवाल इलाकों में, वहां पे हम रोहिंग्यास को सेटल कर देंगे। तो ओवरऑल भारत सरकार का जो स्टैंड रहता है वो ये रहता है कि हम भाई एंटी इमिग्रेंट हैं, ठीक है ना, किसी भी रिस्पेक्ट में। लेकिन हाँ, केंद्र की सरकार पे यह भी इल्जाम लगाया जाता है कि जो हिंदू, जैन, सिख इस प्रकार के जो इमिग्रेंट्स आते हैं उनको भारत सरकार welcome करती है, जो मुस्लिम इमिग्रेंट्स आते हैं उनको रिजेक्ट करती है। भारत सरकार का लॉजिक क्या है कि भाई जो आसपास की कंट्री है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, यहाँ पे माइनॉरिटी को राइट्स नहीं मिलते, तो हिंदू कम्युनिटी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सब्जुगेटेड है, इसलिए हम उसको सपोर्ट करते हैं। और रही बात अगर हम आने वाले मुस्लिम्स को welcome करेंगे तो प्रॉब्लम यह है कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान की मैक्सिमम आबादी मुस्लिम है और वहाँ पे ज़्यादा इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है नहीं। इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी इंडिया के अंदर है, तो ऐसे तो सब लोग इंडिया में आ जाएंगे। तो इस कंटेक्स्ट में लेके सरकार जस्टिफाई करती है कि हाँ भाई चलो ठीक है, हम रोहिंग्यास को प्रॉपर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में जगह नहीं दे सकते, लेकिन हाँ हिंदू, जैन, सिख्स इन सबको हमने बोला कि ठीक है भाई हम आपको अपना नागरिक बना लेंगे। हालांकि उसके भी नियम कानून अभी आए नहीं है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, हालांकि वो एक अलग टॉपिक है, इससे थोड़ा सा मिलता है इसलिए मैंने बता दिया। तो 17 अगस्त को हरदीप सिंह पुरी साहब ने बोला कि रोहिंग्या रिफ्यूजीज को ये जो बक्करवाल दिल्ली के इलाके में हम ईडब्ल्यूएस फ्लैट में रिलोकेट करेंगे। फिर हरदीप सिंह पुरी साहब ने यह भी बोला कि India United Nations refugee convention 1951 को रिस्पेक्ट करता है, तो हम सबको रिफ्यूज देंगे इररिस्पेक्टिव ऑफ रेस, रिलीजन और क्रीड। अब जैसे ही ये अनाउंसमेंट आया, शुरू में तो सबको लगा कि हाँ भाई अच्छा अनाउंसमेंट है, लेकिन फिर उसके बाद बवाल शुरू हुआ। राइट विंग हिंदू ग्रुप जैसे कि विश्व हिंदू परिषद ने बवाल मचाना शुरू किया, देश में और भी लोगों को यहाँ पे गुस्सा आया। तो जब गुस्सा बढ़ने लगा तब सरकार को यहाँ पे एक यू टर्न करना पड़ गया। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से क्लैरिफिकेशन आया कि कोई भी डायरेक्शन ऐसे नहीं दिए गए हैं जिसमें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वाले जो फ्लैट है, ईडब्ल्यूएस वाले जो फ्लैट है, वो रोहिंग्यास को दिए जाएंगे। मतलब रोहिंग्यास के लिए एक कोई नई जगह जरूर ढूंढी जा रही है, बट ईडब्ल्यूएस फ्लैट हम रोहिंग्यास को दे रहे हैं, ऐसा कोई भी डिसीजन नहीं हुआ है। ये ओपनली बोल दिया मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। अब ये केंद्र की सरकार के लिए थोड़ा ह्यूमिलिएटिंग हो गया था, क्योंकि केंद्र की सरकार का एक मिनिस्टर ये बोल रहा है कि हम फ्लैट दे रहे हैं और उसके बाद जस्ट एमएचए ये बोल रही है कि भाई हम कोई ऐसा फ्लैट नहीं दे रहे, हाँ एक नई जगह पे मूव जरूर कर देंगे इनको। प्लस ये भी बोला मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कि चूंकि ये रोहिंग्यास इंडिया के नहीं है, म्यांमार के हैं, तो हम म्यांमार की सरकार से रेगुलरली बात कर रहे हैं ताकि इनको डिपोर्ट किया जा सके इनकी पेरेंट कंट्री में।
यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ नॉन रिफाउलमेंट भी आ जाता है। प्रिंसिपल ऑफ नॉन रिफाउलमेंट यहाँ लिखा नहीं है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि प्रिंसिपल ऑफ नॉन रिफाउलमेंट क्या है, ये नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। बिना सर्च मारे मैंने कई बार पहले बताया, लेट्स सी आप में से कितने लोगों को पता है। अब ओवरऑल इस पूरे रोहिंग्या के मुद्दे को लेके कभी-कभी भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी के बीच में बहस हो जाती है। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में सरकार बना रखी है और भारतीय जनता पार्टी के पास ऑब्वियस सी बात है सिटीजनशिप के राइट देने के चांसेस, और दिल्ली में ऑब्वियस सी बात है केंद्र की सरकार का बोलबाला है। तो इस कंटेक्स्ट में रोहिंग्यास को अपीज कर रहे हो, ये बीजेपी इल्जाम लगाता है आप पे, आप इल्जाम लगाता है बीजेपी पे। इस समय पे जो रोहिंग्यास हैं वो कालिंदी जो कुंज इलाका है साउथ ईस्ट दिल्ली का, उसके रेजिडेंशियल एरिया के बगल में बहुत बड़ा सा ओपन स्पेस है, वहाँ पे रहते हैं। ठीक है, वहाँ पे उनकी गुजर बसर चल रही है। अब पहले जहाँ रहते थे वहाँ आग लग गई। ठीक है, पहले ज़कात फाउंडेशन का एक लैंड था, वहाँ रहते थे, एनजीओ ज़कात फाउंडेशन है, 1200 रोहिंग्या वहाँ पे आके रह रहे थे, 2012 से वहाँ पे आना शुरू हुए थे। फिर वहाँ पे आग लग गई, तो एक दूसरी लैंड थी जो कि उत्तर प्रदेश का इरिगेशन डिपार्टमेंट ओन करता था, तो वहाँ पे जाके रहने लगे। फिर वहाँ पे भी आग लग गई, तो पहले ज़कात फाउंडेशन वाले लैंड में आ गए। तो काफी परेशानियाँ झेलनी पड़ रही हैं। अब ओवरऑल जब इनके लैंड एलोकेशन को लेकर सवाल पूछा गया मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से, तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने बोला कि भैया as per section 8 clause 1 sub clause A of the right to information act 2005, ये पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन रोहिंग्या के रिस्पेक्ट में सीक्रेट है, हम आपको प्रोवाइड नहीं कर सकते। देखिए इस सेक्शन की बात करें हम, section 8 clause 1 sub clause, इसमें क्या लिखा हुआ है? Notwithstanding anything contained in the act, there shall be no obligation to give any citizen information, disclosure of which would affect prejudicially the sovereignty and integrity of India, the security, strategic, scientific or economic interest of the state, relation with foreign state or lead to an incitement of an offense. मतलब ओवरऑल हम कैसी कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन आपको नहीं दे सकते जो कि देश की सिक्योरिटी सोवरेनिटी को अफेक्ट करे। क्वेश्चन ये है कि रोहिंग्या के लैंड से रिलेटेड अगर इंफॉर्मेशन देने से सिक्योरिटी सोवरेनिटी कैसे अफेक्ट होगी, इस बात को लेके भी काफी बवाल होगा। ठीक है ना, बहुत सारे अलग-अलग तर्क यहाँ पे निकल के आ सकते हैं। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे उठता है कि इंडिया का स्टैंड क्या है रिफ्यूजी पे। तो भैया सीधी बात है, हमने 1951 का UN convention relating to status of refugees और 1967 प्रोटोकॉल इस यूएन कन्वेंशन का, इसको साइन नहीं किया है। तो टेक्निकली इंटरनेशनल नॉर्म्स के अंदर हम बाध्य नहीं है कि हम जबरदस्ती रिफ्यूजीज को एंटरटेन करें। और हमारा तो नेबरहुड भी इतना हिला हुआ है, बांग्लादेश, चलो बांग्लादेश फिर भी थोड़ा स्टेबल है, लेकिन आप पाकिस्तान की बात कर लो, आप अफगानिस्तान की बात कर लो, कोई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है ही नहीं यहाँ पे। यहाँ पे जो महत्वाकांक्षी लोग हैं वो तो चाहेंगे कि वो इंडिया में आके रहें, क्योंकि कम से कम इंडिया में इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी तो मिलती है। तो अगर इस हम बिल्कुल ही अपने बॉर्डर को ओपन कर देते हैं तो बहुत बड़ी तादाद में रिफ्यूजी आके हमारे देश में बैठ जाएगा। वैसे ही हमारी आबादी 140 करोड़ से ज़्यादा हो रखी है, तो हम इतने हैंडल नहीं कर पाएंगे, इसलिए इंटरनेशनल रिफ्यूजी नॉर्म्स को इंडिया ने साइन नहीं किया। अभी के लिए देखा जाए तो इंडिया के अंदर जितने भी फॉरेन अनडॉक्यूमेंटेड नेशनल्स हैं उनको कौन-कौन से एक्ट के हिसाब से देखा जाता है, मतलब डील किया जाता है, तो foreigners act 1946, registration of foreigners act 1939, passport entry into India act 1920 और सिटीजनशिप एक्ट 1955। ठीक है भाई। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने साफ-साफ पार्लियामेंट को बताया था कि वो फॉरेन नेशनल्स जो बिना वैलिड ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स के इंडिया के अंदर घुसेंगे उनको दर्जा दिया जाएगा इलीगल इमिग्रेंट्स का। तो ये दर्जा ऑब्वियस सी बात है इनको दिया गया। 2016 में किरेन रिजिजू साहब ने लोकसभा में बताया था कि अभी तक कोई नेशनल लॉ रिफ्यूजीज पे नहीं है, केवल स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स समय समय पे इशू करता रहता है। इंडिया के अंदर केवल रोहिंग्याज रिफ्यूजी नहीं है, बहुत सारी पाकिस्तानी हिंदू भी इंडिया के अंदर आके दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, पंजाब, बहुत सारे तिब्बतन्स और तमिल श्रीलंका के, वो भी इंडिया के अंदर रहते हैं। अब इंडिया के ऊपर इल्जाम ये लगाया जाता है कि जो रोहिंग्याज हैं इनको तो किसी प्रकार का कोई एक्स्ट्रा अच्छा ट्रीटमेंट नहीं दिया जाता, लेकिन जो पाकिस्तानी हिंदूज, जो तिब्बतन्स, जो तमिल्स हैं, इनको केंद्र की सरकार द्वारा बहुत से फायदे दिए गए, जैसे monthly cash dole, subsidise ration, clothing material, utensils, cremation की सुविधाएं, श्राद्ध, लास्ट राइट्स की सुविधाएं, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज। तो आप ओवरऑल रोहिंग्या मुस्लिम्स को छोड़ के बाकी सबको यहाँ पे आप अलग से ट्रीटमेंट दे रहे हो, कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट दे रहे हो, तो ये डिस्क्रिमिनेशन आप क्यों कर रहे हो? हालांकि मैं बता दूं कि पाकिस्तानी हिंदूज, तिब्बतन्स और तमिल्स को भी जो फैसिलिटीज दिखती हैं वो भी कंप्लेन करते रहते हैं कि यार इस समय पे ये पैसा नहीं आया, ये नहीं आया। बट फिर भी केंद्र की सरकार के ऊपर इल्जाम ये है कि रोहिंग्या और म्यांमार को यहाँ पे इग्नोर किया जा रहा है और ओवरऑल जो पाकिस्तानी हिंदूज, तिब्बतन्स और तमिल्स आए हैं इनको यहाँ पे सपोर्ट किया जा रहा है भारत सरकार के द्वारा, तो ये डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिटिक्स क्यों? और इसलिए आप देखोगे कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में खासी बवाल हो, खासा बवाल हो गया। चलिए अगली न्यूज़ पे आ जाते हैं। GS paper two international relation, Saudi crown prince expected to visit Delhi next month. तो भैया Saudi crown prince, kingdom of Saudi Arabia के प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद बिन सलमान ये इंडिया आने वाले हैं। एक्चुअली इंडोनेशिया जाना है मिड नवंबर में, तो इंडिया इंडोनेशिया जाते वक्त कुछ घंटों के लिए इंडिया के अंदर स्टॉप लेंगे। तो 14 नवंबर को कुछ घंटों के लिए मोहम्मद बिन सलमान साहब इंडिया में रुकेंगे और उसके बाद वो प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ ही बाली जाएंगे। 15 से 16 नवंबर को जो जी ट्वेंटी समिट हो रही है बाली में, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर साहब अभी सितंबर में गए थे कहां पे, रियाद, और वहां पे जाके उन्होंने मोदी जी का इनविटेशन दिया था मोहम्मद बिन सलमान को। अब मोहम्मद बिन सलमान की इस विजिट की वजह से एक दूसरा आप कह लो इवेंट इफेक्ट हो गया है मोदी जी के कैलेंडर का।
ये जो 10 मेंबर का association for South East nation है, एशियन नेशन, और 18 मेंबर की जो ईस्ट एशियन समिट के जो लीडर्स की मीटिंग है, देखो ईस्ट एशियन समिट में 10 एशियन मेंबर्स तो हैं ही, 8 और कंट्रीज हैं। तो एशियन और ईएएस की जो समिट है कंबोडिया में, इसको शायद मोदी जी अटेंड ना कर पाए मोहम्मद बिन सलमान के साथ मिलने की वजह से। पीएम सलमान और पीएम मोदी जी बैठ के बातचीत करेंगे, रशियन वॉर जो हो रहा है यूक्रेन में इसको लेके बातचीत होगी। फिर जो वेस्टर्न कोalition ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए हैं, इन सैंक्शंस को ना इंडिया ने सपोर्ट किया है ना सऊदी अरेबिया ने सपोर्ट किया है, इस बात को लेके बातचीत हो सकती है। फिर देखिए क्या है, जियोपॉलिटिक्स में कहीं ना कहीं सऊदी अरेबिया और यूएस की नहीं बन पा रही। अभी ओपेक प्लस कंट्रीज ने मिलकर डिसीजन लिया कि प्रतिदिन 2 मिलियन बैरल्स का प्रोडक्शन वो कम करेंगे। अब इस बात को लेकर जो बाइडेन नाराज है। जो बाइडेन चाहते हैं कि रशिया की तेल की डिमांड घटे। अभी रशिया की तेल की डिमांड घटे तो ओवरऑल बाकी कंट्रीज को तेल का प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा कॉस्ट को कम करने के लिए। अब ओपेक प्लस कंट्री में सऊदी अरेबिया भी है, रशिया भी है। इनफैक्ट ओपेक प्लस में दो कंट्रीज डोमिनेंट है, रशिया, सऊदी अरेबिया। सिर्फ ओपेक की बात करो तो सऊदी अरेबिया बिगेस्ट प्रोड्यूसर है तेल का, बट अगर आप ओपेक प्लस देखोगे तो नंबर वन पे रशिया आ जाता है तेल के प्रोडक्शन में और नंबर टू पे आता है आपका सऊदी अरेबिया। तो उस कंटेक्स्ट में यहाँ पे सऊदी अरेबिया रशिया के साथ टीम करता हुआ नजर आ रहा है और ये बात जो बाइडेन को पसंद नहीं आ रही है। तो जो बाइडेन ने खुली धमकी दी थी कि भाई किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया को कंसीक्वेंसेस देखने पड़ेंगे अगर ओवरऑल यहाँ पे तेल की प्रोडक्शन को लेकर उन्होंने अपने हालात नहीं सुधारे तो। ठीक है, वो तो जियोपॉलिटिक्स की हमने बात कर ली। अगर आप देखो तो 2019 में मोहम्मद बिन सलमान ने यह प्रॉमिस किया था कि इंडिया के अंदर सऊदी अरेबिया 100 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट करेगा ऑयल रिजर्व्स में, ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट्स में। हालाँकि अभी बहुत बड़े क्वांटम में ऐसी कोई इन्वेस्टमेंट आई नहीं है। इससे पहले नरेंद्र मोदी जी 2016 में सऊदी अरेबिया गए थे, 2019 में सऊदी अरेबिया गए थे। बहुत सारे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुए, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के इनिशियल ग्राउंड वर्क को डिस्कस किया गया, तो उनके ऊपर यहाँ पे फिर से रिव्यू होगा। 2020 में जी ट्वेंटी होस्ट किया था सऊदी अरेबिया ने, ठीक है, और 2023 में ऑब्वियसली बात है इंडिया होस्ट करेगा, क्योंकि इंडिया के पास लीडरशिप आ रही है जी ट्वेंटी की। तो अपने आप में अगर आप देखो तो सऊदी अरेबिया और इंडिया के मोदी जी की मीटिंग इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसके साथ साथ ये एशियन और ईस्ट एशिया समिट वाली जो मीटिंग है ना, 10 से 13 नवंबर फेनोम कंबोडिया में, वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि एशियन इंडियन पार्टनरशिप को 30 साल हो चुके हैं और यहाँ पे कॉमेमोरेटिव समिट प्लान थी। देखिए क्या है, एशियन देश इंडिया के साथ कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं। वैसे देखा जाए तो पिछले साल एशियन ने 2021 में ऑस्ट्रेलिया को कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनर बोला है, चाइना को बोला है। इस साल प्लान यह है कि भाई यूएस को स्ट्रेटेजिक कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनर बोलेगा एशियन और इंडिया को भी बोलेगा। तो ये जो तीसवां साल है इंडिया एशिया पार्टनरशिप का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब ऐसे समय में 10 से 13 नवंबर में कंबोडिया में मोदी जी का होना जरूरी है, बट हो सकता है कि मोहम्मद बिन सलमान की विजिट की वजह से मोदी जी का जो कैलेंडर है वो थोड़ा बिगड़ जाए। ठीक है, ईस्ट एशिया समिट में आती कौन-कौन सी कंट्रीज हैं? तो एशियन कंट्रीज तो हैं, उसके अलावा 8 कंट्रीज हैं, Australia, China, India, Japan, New Zealand, Republic of Korea, Russia और यूएसए। रिपब्लिक ऑफ कोरिया मतलब साउथ कोरिया की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। फिर next GS paper two health, only 1 to 2% population who need palliative care have access to it. Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, ठीक है ना, इसकी हेल्थ यूनिट ने डाटा रिलीज किया। इस डाटा को एनालाइज किया हेल्थ मिनिस्ट्री ने और एनालिसिस के हिसाब से यह निकला है कि दुनिया भर में जितनी भी आबादी है, मतलब दुनिया की बाकी कंट्रीज में ग्लोबल एवरेज की बात करो तो दुनिया की 14% आबादी के पास पैलिएटिव केयर अवेलेबल है। अब पैलिएटिव केयर का मतलब यह होता है कि ओवरऑल आपको दर्द है, आपके दर्द को कम करने के लिए जो केयर आपको दी गई, लेकिन उस केयर से जिस बीमारी की वजह से आपको दर्द है वो बीमारी नहीं, अ, सॉरी हल होगी। समझ गए ना? आपको कोई बीमारी है, उस बीमारी की वजह से आपको दर्द है, परेशानी है, आपको पैलिएटिव की केयर दी गई, मतलब आपकी परेशानी कम हो गई लेकिन बीमारी का इलाज नहीं हुआ, तो इसको आप बोलते हो पैलिएटिव केयर। समझ गए? जैसे फॉर एग्जांपल अब कैंसर है, अब कैंसर की वजह से दर्द हो रहा है, तो कैंसर नहीं ठीक हो रहा है, लेकिन दर्द को कम करने के लिए आपको दवाइयां दे दी गई जिससे आपका दर्द कम हो जाए, तो पैलिएटिव केयर। तो आप कह सकते हो pain killer is a sort of palliative care. अब इंडिया के अंदर देखो तो दुनिया भर में इंडिया तीसरे नंबर पे आता है कैंसर इंसिडेंस को लेके, लेकिन इसके बावजूद भी हमारे देश के ज्यादातर स्टेट्स में कोई भी इनेबलिंग लेजिस्लेशन नहीं है या पॉलिसी नहीं है पैलिएटिव केयर के रिस्पेक्ट में कैंसर पेशेंट्स के लिए। हमारे देश में केवल 3 स्टेट्स हैं, केरला, कर्नाटका और महाराष्ट्र, जहां पे पैलिएटिव केयर पॉलिसी है। कुछ स्टेट्स के नाम बोल रहा हूं, केरला, मिजोरम, तमिलनाडु, कर्नाटका, पंजाब, आसाम। यहाँ पे हाईएस्ट क्रूड इंसिडेंट रेट है कैंसर का, मतलब प्रति लाख आबादी में 130 से ज्यादा लोगों को कैंसर है। कैंसर का जो इंसिडेंस है वो हेड, नेक, ब्रेस्ट, सर्विक्स और ओवरी में ज्यादा है। ये ओवरऑल केसेस अगर आप देखो तो इंडिया में काफी देखने को मिलते हैं। हालांकि बाकी कंट्री जैसे फॉर एग्जांपल चाइना, वहां पे इस प्रकार के कैंसर के केसेस और ज्यादा हैं, इंडिया में उनके कंपैरिजन में कम है। तो चाइना, यूएस, यूके के कंपैरिजन में कह लो परसेंटेज वाइज इस प्रकार के कैंसर केसेस इंडिया के अंदर कम है, बट फिर भी जो ओवरऑल नंबर निकल के आता है कैंसर पेशेंट्स का वो बहुत ज्यादा है। और चीजें और खतरनाक इसलिए हो जाती हैं क्योंकि इंडिया में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर उतना अच्छा नहीं है और लोगों के पास पैसा नहीं है अपना इलाज कराने का। फाइनेंशियल बर्डन कैंसर का बहुत ज्यादा है बाकी डिजीज के रिस्पेक्ट में। 80% आबादी जो कैंसर से ग्रस्त है वो अफोर्ड नहीं कर सकती इसके इलाज को। 3 गुना ज्यादा खर्चा हो जाता है एक इंडिविजुअल का अगर वो हॉस्पिटलाइज हो रहा है when compare to another other बीमारी। अगर उसको कैंसर है तो किसी और बीमारी के लिए हॉस्पिटलाइज होगा, अगर 10 रुपया खत्म हो रहा है, कैंसर के लिए हॉस्पिटलाइज होगा, 30 रुपये ज्यादा खर्च हो जाएगा।
प्लस इंडिया में कैंसर डिटेक्शन के लिए प्रॉपर आप कह लो समय समय पे स्क्रीनिंग नहीं होती, लेट स्टेज डिटेक्शन होता है। तो लेट स्टेज डिटेक्शन होगा तो ऑब्वियस ही बात है कैंसर क्योर नहीं हो पाएगा, जो मौतें हैं कैंसर की वजह से वो बढ़ जाएँगी। इंडिया में टोटल इंसिडेंस कैंसर है 19 से 20 लाख, मतलब रिपोर्टेड नंबर के हिसाब से इंडिया में टोटल 19 से 20 लाख लोगों को कैंसर है, लेकिन एक्चुअल नंबर 1.5 से 3 गुना ज्यादा हो सकता है, ऐसा फिकी और अर्स्ट और यंग की रिपोर्ट बोलती है। तो इंडिया के अंदर कैंसर की काउंसलिंग को लेके ऑक्सिलरी नर्सेस को ट्रेन करने की जरूरत है, आशा वर्कर्स को ट्रेन करने की जरूरत है, मिडवाइफ्स को ट्रेन करने की जरूरत है। गवर्नमेंट में काम करने वाली जो नर्सेज हैं वो लोगों को कैंसर की काउंसलिंग दे सकती हैं। सरकार को समय समय पर पैलिएटिव केयर पैकेजेस निकालने चाहिए, छोटी मोटी स्कीमों के थ्रू जो हल्के फुल्के खर्चे हैं उसको रीइंबर्स कर देती है अगर सरकार, तो लोगों को काफी मदद मिल जाएगी। एक पॉपुलेशन बेस्ड इनिशिएटिव चलाया था हेल्थ मिनिस्ट्री ने for prevention, control and screening for common NCDs, जैसे डायबिटीज, हाइपरटेंशन, कॉमन कैंसर्स, ये चलाया गया था नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर। तो कॉमन कैंसर्स की जो स्क्रीनिंग है that is a part of Ayushman Bharat health and wellness centre, जो कि यहाँ पे जो सर्विस डिलीवरी हो रही है ना हेल्थ की, उसमें कैंसर स्क्रीनिंग भी इंक्लूडेड है। फिर कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए प्रधानमंत्री भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंदर भी कुछ स्कीमें बनाई गई। तो प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के अंदर जो आउटलेट्स खुले हैं वहां पे कैंसर की दवाइयां आप सस्ते से खरीद सकते हो। अमृत फार्मेसी स्टोर्स खोले गए हैं, एक अम्ब्रेला स्कीम चलाई गई है राष्ट्रीय आरोग्य निधि, जहां पे वो लोग जो कि पॉवर्टी लाइन से नीचे रह रहे हैं उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कैंसर का इलाज कराने का। फिर आ जाता है GS paper two, international relations, Japan Australia ink security pact. तो भैया 22 अक्टूबर को इंटेलिजेंस और डिफेंस कोऑपरेशन को बढ़ाने के लिए ऑस्ट्रेलिया और जापान ने एक सिक्योरिटी पैक्ट साइन किया। और सब लोग ये बोल रहे हैं कि ये सिक्योरिटी पैक्ट चाइना के मिलिट्री राइज को काउंटर करने के लिए, जापान के प्राइम मिनिस्टर फ्यूमियो किशिदा और उनके ऑस्ट्रेलियन काउंटर पार्ट एंथोनी अल्बनीज, इन्होंने मिलके पर्थ में एक 15 साल पुराने अकॉर्ड को रिवैम्प किया है। 15 साल पहले जो अकॉर्ड आया था जापान ऑस्ट्रेलिया के बीच में, ये उस समय पे टेररिज्म और वेपन्स प्रोलिफरेशन को रोकने के लिए आया था। और अब ये अकॉर्ड फिर से आया है मोस्ट प्रॉब्ली सिक्योरिटी को एनहेंस करने के लिए। क्यों? क्योंकि चाइना मिलिट्रीली बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। देखिए जापान की पॉलिसी वर्ल्ड वॉर टू के बाद बहुत पीसफुल रही है। जापान बहुत ज्यादा वेपन्स डेवलप करने में नहीं रहा है, जापान बहुत ज्यादा आर्मी को डेवलप करने में नहीं रहा है। जापान लमसम हर साल यूएस को पैसा दे देता है और यूएस जापान को प्रॉमिस देता है कि हाँ भाई आपके ऊपर अटैक होता है तो हम आपको प्रोटेक्ट करेंगे। लेकिन अब जापान के नियर आप कह लो जो इलाके हैं वहां पे ओवरऑल कुछ ऐसी एक्टिविटीज हुई हैं कि जापान भी मजबूर हो गया अपने आप को मिलिट्रीली डेवलप करने के लिए। तो ये जो नया एग्रीमेंट हुआ है ना जापान ऑस्ट्रेलिया के बीच में, इसमें नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में जापान और ऑस्ट्रेलिया दोनों की जो फोर्सेज है वो मिलकर एक दूसरे के साथ ट्रेनिंग करेंगी। इंटेलिजेंस शेयरिंग की आप कह लीजिए ट्रेनिंग यहाँ पे कराई जाएगी। तो बेसिकली जो लैंडमार्क डिक्लेरेशन है, this sends a strong signal to the region of our strategic alignment, ऐसा बोला है एंथोनी अल्बनीज साहब ने।
टाइटल क्या है डॉक्यूमेंट का? Joint declaration on security cooperation. Fumio Kishida साहब क्या बोल रहे हैं कि भैया एक इंक्रीजिंगली हार्श स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट है और इस हार्श स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट में हमारे पास कोई चॉइस नहीं बची है। मैं आपको बता दूं, ऑस्ट्रेलिया और जापान बहुत पीसफुल कंट्रीज, आपने सुना होगा, जो आप कह लो एफबीआई है, सीआईए है यूएस की, ठीक है ना, इंग्लैंड की एमआई फाइव है, इसराइल की मोसाद है, इंडिया की रॉ है, अब एनआईए है, पाकिस्तान की आईएसआई है। ये दुनिया भर में अपने स्पाइज और एजेंट्स को डिप्लॉय करके रखते हैं दूसरे देश के बारे में इंफॉर्मेशन निकालने के लिए। ऑस्ट्रेलिया और जापान ने अपना कोई ऐसा इंटेलिजेंस ऑपरेटिव फॉरेन जमीन पे स्टेशन नहीं किया। लेकिन हाँ, एक और बात है, ऑस्ट्रेलिया और जापान के पास बहुत ही जबरदस्त लेवल की टेक्नोलॉजी है, सैटेलाइट टेक्नोलॉजी। इस सैटेलाइट टेक्नोलॉजी के थ्रू और जो बहुत जबरदस्त hi tech electronic eavesdropping tools हैं, इनके थ्रू ऑस्ट्रेलिया जापान अपनी सिक्योरिटी के लिए ठीक-ठाक इंफॉर्मेशन जुटा लेता है। अब शायद जो नई ट्रेनिंग हो रही है इसके अंदर हो सकता है आगे आने वाले समय में जापान और ऑस्ट्रेलिया अपने मिलिट्री एसेट्स को, अपने स्पाइस को, इंटेलिजेंस ऑपरेटिव्स को भी दूसरे देशों में डिप्लॉय करना शुरू कर दे। ये जो आप कह लो एग्रीमेंट हुआ है ऑस्ट्रेलिया जापान के बीच में, इस एग्रीमेंट को इस सेंस में भी देखा जा रहा है कि हो सकता है आगे आने वाले समय में Japan powerful five eyes intelligence sharing alliance को ज्वाइन कर ले। Five eyes intelligence sharing alliance Australia, Britain, Canada, New Zealand और यूएस के बीच में। और ये जो ऑस्ट्रेलिया जापान का एग्रीमेंट हुआ है, हो सकता है फाइव आइज को आगे आने वाले समय में जापान ज्वाइन कर ले। और जापान ऑस्ट्रेलिया इसका पार्ट बन गए और कल की डेट में मान लो जापान फाइव आइज नेटवर्क को ज्वाइन कर लेता है तो बहुत चांसेस है कि शायद इंडिया भी ज्वाइन कर ले, ठीक है ना। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही है। अब जापान का इस प्रकार का स्टांस कि जापान किसी कंट्री के साथ एक मिलिट्री एग्रीमेंट साइन कर रहा है, इसके बहुत कम चांसेस थे। कुछ डेकेड्स पहले तक जापान किसी भी प्रकार की मिलिट्री स्ट्रेटजी में इन्वॉल्व ही नहीं होता था। जापान का सिंगल पॉइंट फोकस था एजुकेशन, हेल्थ, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, और उसमें जापान बहुत आगे निकल गया है। बट मिलिट्रीली जापान कहीं ना कहीं कमजोर है, वो इस बात को जानते हैं। और रिसेंटली कुछ ऐसी एक्टिविटीज हुई, जैसे कि फॉर एग्जांपल नॉर्थ कोरिया ने मिसाइल दागी, वो मिसाइल जापान के आसपास से उड़ती हुई निकली। चाइना ने जब ताइवान के पास ड्रिल्स की तो जापान के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में जाके मिसाइलें गिरी। रशिया ने सी ऑफ जापान में ओवरऑल मिलिट्री ड्रिल्स की। तो ये सब चीजें देख के कहीं ना कहीं जापान नर्वस होगा। जापान सोचेगा कि हम तो पीस के रास्ते पे चल रहे हैं, लेकिन ये जो आसपास की कंट्री है वो इतनी इंस्टेबल एक्टिविटीज कर रही है कि कल की डेट में हमारे ऊपर टेंशन आ जाएगी। इसीलिए जापान यहाँ पे ओवरऑल मिलिट्री अलायंसेस को ज्वाइन कर। अब कल की डेट में मान लो जापान फाइव आइज नेटवर्क को ज्वाइन कर लेता है, तो इंटरनेशनल कम्युनिटी का एक और बहुत बड़ा कंसर्न है कि क्या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को, कॉन्फिडेंशियल मटेरियल को जापान हैंडल कर पाएगा, उसको प्रॉपर तरीके से सिक्योरली ट्रांसमिट कर पाएगा। क्योंकि देखिए, फ्रांस हो गया, इंग्लैंड हो गया, इंडिया हो गया, कहीं ना कहीं यूएस हो गया, ये लोग रेगुलर बेसिस पे मिलिट्री इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करते रहते हैं, क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करते रहते हैं। जापान उस लेवल पे क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन और मिलिट्री टेक्नोलॉजी में डील नहीं करता है। तो अब एकदम से जापान इन मल्टीलेटरल अलायंसेस का पार्ट बन रहा है, क्या वो इस प्रकार की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को हैंडल कर पाएगा, इस बात को लेकर थोड़े बहुत डाउट्स हैं लोगों के। ठीक है, फिर जापान के फुमियो किशिदा साहब और ऑस्ट्रेलिया के अल्बनीज साहब ने क्रिटिकल मिनरल्स के ऊपर कॉपरेशन की बात की, एनर्जी एंड एनवायरनमेंट के ऊपर बात की। जापान बड़ी तादाद में ऑस्ट्रेलियन गैस को खरीदता है, ठीक है ना। तो हाइड्रोजन एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए, ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करने के लिए जापान का ऑस्ट्रेलिया के साथ एक प्रॉपर कॉपरेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। समझ गए, डोमेस्टिक एनर्जी प्रोडक्शन के लिए और फॉसिल फ्यूल पे डिपेंडेंस को कम करने के लिए ऑस्ट्रेलिया के साथ समय समय पे क्रिटिकल मिनरल्स आ सके, गैस की सप्लाईज आ सके, इसलिए भी जापान यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के साथ ओवरऑल एग्रीमेंट कर रहा है। जापान अपनी 40% लिक्विफाइड नेचुरल गैस ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट करता है। तो एनर्जी के एस्पेक्ट में भी जापान और ऑस्ट्रेलिया के रिलेशंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे रेयर अर्थ एलिमेंट पाए जाते हैं, वो भी जापान इंपोर्ट कर सकता है। अभी के लिए क्रिटिकल मिनरल्स की सप्लाई को डोमिनेट करता है चाइना, लेकिन बड़ी क्वांटिटी में क्रिटिकल मिनरल्स ऑस्ट्रेलिया में भी पाए जाते हैं। हाँ, उनके एक्सप्लोरेशन को लेकर ऑस्ट्रेलिया के पास टेक्नोलॉजी नहीं है उस लेवल पे, तो जापान अगर ऑस्ट्रेलिया के साथ बायलेटरली इंगेज करता है तो वो टेक्नोलॉजी के एक्सेस मिल सकता है ऑस्ट्रेलिया को। फिर next GS paper two, international news, communist party amends constitution boosting Xi core status. देखिए, चाइना कम्युनिस्ट पार्टी का सैटरडे को once in a five year congress खत्म हुआ और यहाँ पे जी जिनपिंग का जो कोर स्टेटस है ना, इसको फर्दर एनश्राइन कर दिया गया, इसको फर्दर कंसोलिडेट कर दिया गया। देखिए क्या है, नया जो कॉन्स्टिट्यूशन है चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी का, उसने ऑब्लिगेशन बना दिया है सारे पार्टी मेंबर्स पे कि लीडरशिप कोर को आप फॉलो करेंगे ही करेंगे। और 2017, आज से 5 साल पहले जो चाइनीज पार्टी कांग्रेस हुई थी, उसी में जी जिनपिंग ने अपने आप को कोर लीडर डिक्लेयर कर दिया था। तो 2017 में जो पार्टी कांग्रेस हुई थी उसमें ओवरऑल कोर लीडर की कैटेगरी में जी जिनपिंग ने अपने आप को इंक्लूड करवा दिया था। और अब तो कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिख दिया गया कि जितने भी कोर लीडर्स हैं उनको देश के लोग पूजेंगे, उनके स्टेटस को कभी चैलेंज नहीं किया जाएगा, ओवरऑल उनकी बातों को कभी क्वेश्चन नहीं किया जाएगा। तो बेसिकली एक ऑब्लिगेशन आ गया है चाइना के हर इंसान के ऊपर, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के हर मेंबर के ऊपर कि कोर लीडर्स को आप क्वेश्चन नहीं करोगे, उनकी बातों को बिना क्वेश्चन के मानोगे। और कोर लीडर की कैटेगरी में इस समय पे सबसे ऊपर है चाइना में जी जिनपिंग। फिर और बोल बच्चन टाइप की बातें कि जो सैटरडे का रेजोल्यूशन है उसके बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन में रिवीजन्स हुए हैं, इससे जितने भी पार्टी मेंबर्स हैं वो अपहोल्ड करेंगे सेंट्रल कमेटी की सेंट्रलाइज्ड यूनिफाइड लीडरशिप को, पार्टी के अंदर कोहेजन लेके आएँगे, जो जी जिनपिंग की थॉट ऑन सोशलिज्म है with Chinese characteristics for a new era, इसको फॉलो करेंगे। जी जिनपिंग की आइडियोलॉजी को चाइना के संविधान में 2017 में ही लिख दिया गया था, इस आइडियोलॉजी को ग्राउंड लेवल पे सक्सेसफुल बनाने की कोशिश करेंगे वगैरह वगैरह। समझ गए? तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई गई हैं। जी जिनपिंग साल दर साल, ठीक है ना, अपनी जो अथॉरिटी है उसको प्रॉपर तरीके से कंसोलिडेट करवा रहे हैं। कॉमन प्रॉस्पेरिटी की बात की यहाँ पे जी जिनपिंग ने। जी जिनपिंग का एक और कैंपेन यहाँ पे न्यूज में रहा है, वो है कॉमन प्रॉस्पेरिटी। कॉमन प्रॉस्पेरिटी मतलब प्राइवेट सेक्टर को टेम करो, कुछ इंडिविजुअल्स बहुत ज्यादा पावरफुल और अमीर ना हो जाए। जैसे जैक मा एक लिमिट टाइम पे बहुत ज्यादा पावरफुल हो गए थे, अमीर हो गए थे और सेंट्रलाइज्ड लीडरशिप को क्वेश्चन करने लगे थे फाइनेंस वगैरह के फील्ड में। तो जैक मा को पकड़ के जेल में डाल दिया, कई महीने दिखे ही नहीं, उनकी कंपनी को कंट्रोल में किया, एसेट्स गिरा दिए। मतलब बेसिकली प्राइवेट सेक्टर धंधा चलाए, पैसा कमाए, जी जिनपिंग को इससे प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एक लिमिट से ज़्यादा पैसा अगर कोई एक कंपनी या एंटरप्राइज कमाती है तो वो बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाएगी और फिर वो लीडरशिप की ताकत को चैलेंज कर सकती है। इसलिए कॉमन प्रॉस्पेरिटी के सिद्धांत को प्रमोट कर रहे हैं यहाँ पे जी जिनपिंग। अब इस प्रकार के सिद्धांत को प्रमोट करने से लोगों को क्या फायदा होगा? लोगों को फायदा ये होगा कि कोई भी कंपनी के जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट्स हैं वो सरकार के पास चले जाएंगे और सरकार उन प्रॉफिट्स को ग्राउंड लेवल पे लोगों के लिए इस्तेमाल करेगी, तो कहीं ना कहीं पैसा लोगों तक पहुंचेगा और पैसा लोगों तक पहुंचेगा तो वो आप कह लो you know financially आगे बढ़ेंगे और वो फाइनेंशियली आगे बढ़ेंगे तो फिर वो क्यों ही लीडरशिप के अगेंस्ट चैलेंज करेंगे। चाइना के अंदर आज की डेट में डिक्टेटरशिप क्यों चलती है? सिंपल लॉजिक है। चाइना के लोगों की जेब में पैसा डाला है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने। चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने लोगों का पेट भरा है, लोगों के पास इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी, वो मेहनत करके पैसा कमाते हैं, खाते हैं। तो चूंकि उनको फाइनेंशियल लेवल पर प्रॉब्लम नहीं हो रही, वो अपनी ज़िंदगी आराम से जी पा रहे हैं, कुछ अनड्यू रिस्ट्रिक्शंस उनके ऊपर फालतू के नहीं है, इसलिए बहुत ज़्यादा लोग दिमाग नहीं लगाते। अगर कल की डेट में म्यांमार जैसे हालात हो जाएं चाइना के अंदर तो ज़रूर जी जिनपिंग के अगेंस्ट प्रोटेस्ट शुरू हो जाएंगे, जैसे कि अभी शुरू भी हुए थे। चाइना के अंदर आपको पता होगा कि जब जीरो कोविड पॉलिसी लगा दी जी, ये जी जिनपिंग ने, तो लोग त्राहिमाम करने लगे, लोगों का घर से बाहर निकलना बंद हो गया भाई, घर के अंदर लॉक कर दिया गया उनको। चाइनीज पुलिस आती थी और घर को बाहर से बाहर लगा के पूरा सील कर देती थी, मतलब तुम घर से बाहर ही नहीं निकल सकते, ये हालात है। किसी को मेडिकल इमरजेंसी हो जाए वो घर से बाहर ही ना निकल पाए, किसी घर पे राशन ना हो, ना पहुंच पा रहा हो तो खाने पीने के लेवल की जो जीरो कोविड पॉलिसी है लोगों को पसंद नहीं आई, थोड़ी बहुत बीजिंग में प्रोटेस्ट भी हुए। बट आपको पता है जी जिनपिंग के पास कोर लीडर का स्टेटस है, प्रोटेस्ट वालों को पकड़ के गोली मार देंगे, जेल में डाल देंगे, कुछ भी कर देंगे। फिर ताइवान को लेके स्ट्रांग लैंग्वेज यहाँ पे इस्तेमाल की है जी जिनपिंग ने, तो ये सब बातें यहाँ पे हुई हैं। फिर अगली news GS paper two science and tech. ISRO का जो हैवीएस्ट रॉकेट लॉन्चर है छत्तीस सैटेलाइट्स को लेकर फाइनली उड़ा है। तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का heaviest rocket launch vehicle mark three, L V M three, जिसको आप G S L V mark three भी बोलते हो, ये टुक ऑफ किया from the second launch pad of Satish Dhawan space centre Sriharikota. इसमें छत्तीस सैटेलाइट्स थी यूके बेस्ड कंपनी वनवेब की।
ये 43.5 मीटर लंबा एल वी एम थ्री, इसका वेट था 644 टन और उसके ऊपर सैटेलाइट्स थी 36, जिनका वजन था 5796 केजी। तो इस पर्टिकुलर लॉन्च से ये जो एल वी एम थ्री नाम का आप कह लो लॉन्च स्टेशन है, ये overall global commercial launch service market में एंट्री पा चुका है। मतलब इस एल वी एम के थ्री इंडिया ने ये डिस्प्ले किया है पूरी दुनिया को कि अगर आपको अपने कॉमर्शियल सैटेलाइट्स लॉन्च करवाने स्पेस में तो आप इंडिया के पास आ सकते हैं। ये जो L V M three M two है, ये एक डेडिकेटेड कॉमर्शियल सैटेलाइट मिशन है जिसकी ओनरशिप है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के पास। New space India limited central public sector enterprise है department of space government of India के अंदर। ठीक है भाई, तो ये है ओवरऑल। अभी ये जो लॉन्चेज हुए हैं, दिस वाज अ मिशन जो कि एक कॉमर्शियल अरेंजमेंट की तरह एग्जीक्यूट किया गया। कॉमर्शियल अरेंजमेंट था न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के बीच में और यूके बेस्ड कंपनी है नेटवर्क एक्सेस एसोसिएट्स लिमिटेड इसके बीच में, जिसको आप मैसेज वन वेब लिमिटेड भी बोलते हो। ये जो वन वेब है, आप कह सकते हो यूके की सरकार और इंडिया की भारतीय इंटरप्राइजेस का एक ज्वाइंट वेंचर है। तो इस वन वेब नाम की कंपनी ने सुनील भारती मित्तल, जो कि भारतीय इंटरप्राइजेस के सीईओ हैं, इन्होंने भी ठीक-ठाक पैसा लगा रखा था। तो आगे आने वाले समय में ओवरऑल ये जो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का ये जो कॉमर्शियल लॉन्च व्हीकल आया है G S L V mark three, जिसको आप एल वी एम थ्री भी बोलते हो, ये आगे आने वाले समय में बड़ा ही पोटेंशियल इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी इंडिया के लिए लेके आता है, जो कि बड़े स्केल पे और मैसिव स्केल पे किसी को अपनी भारी सैटेलाइट्स भी ऊपर स्पेस में पहुंचानी है तो लॉन्चिंग के लिए एल वी एम थ्री का इस्तेमाल किया जा सकता है। फिर अगला, grazing animals important in mitigating climate change, GS paper two science and tech. तो करंट अफेयर्स खत्म हो चुका है, क्लाइमेट चेंज वाले सेक्शन में हम लोग आ चुके हैं। तो इसके बारे में मैंने पहले भी बात की थी, इसी प्रकार की एक स्टडी थी। Indian Institute of Science Bengaluru के जो रिसर्चर्स हैं, उन्होंने यहाँ पे ऑब्जर्व किया कि एक इकोसिस्टम से ग्रेजिंग एनिमल्स को हटा दो और दूसरे इकोसिस्टम में ग्रेजिंग एनिमल्स को रखो तो उस पर्टिकुलर इकोसिस्टम पे क्या इंपैक्ट आता है, सॉइल कार्बन स्टेबिलिटी पे कितना इंपैक्ट आता है। तो मैंने पहले भी बताया था कि सॉइल कार्बन 30 से 40% फ्लक्चुएट कर जाएगा अगर ग्रेजिंग एनिमल्स को यहाँ पे डिप्लॉय करते हो आप। तो देखिए जो रिसर्चर्स हैं, Himachal Pradesh state government local authorities की मदद से, जो किब्बर विलेज है स्पीति का, वहां के लोगों की मदद से कुछ फेंस प्लॉट्स बनाए गए। कुछ फेंस प्लॉट्स में ग्रेजिंग एनिमल रखे गए, कुछ में ग्रेजिंग एनिमल नहीं रखे गए। तो कुछ जगहों पे याक आइबेक्स रखे गए, कुछ पे नहीं रखे गए। जहां पे ग्रेजिंग एनिमल्स नहीं थे वहां की सॉइल कार्बन स्टेबिलिटी नहीं थी, सॉइल कार्बन 30 से 40% फ्लक्चुएट कर रहा था। ठीक है भाई, तो ये जो ग्रेजिंग इकोसिस्टम्स है, grass land, shrub land, steppe, savanna, India का 10% लैंड इलाका इनके अंदर आता है और दुनिया का 40% लैंड इलाका इनके अंदर आता है। और इन ग्रासलैंड्स के ऊपर डिपेंड करते हैं बहुत से बर्ड्स, रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस। समझ गए?
कभी-कभी इन ग्रासलैंड्स को ड्राई लैंड भी कहा जाता है, समझ गए ना भाई बात को। तो अगर इन ग्रासलैंड्स को समय-समय पे आप मेंटेन नहीं करते हो तो इकोलॉजिकल चेंजेस की वजह से, एनवायरमेंटल चेंजेस की वजह से और प्रॉपर जानवरों के एब्सेंस में ये जो ग्रासलैंड है वो ड्राई लैंड में कन्वर्ट हो सकते हैं। इंडिया के अंदर ऐसे बहुत से ड्राई लैंड पाए जाते हैं और पहले इन ड्राई लैंडों पे इंडिया में फॉरेस्ट थे, बट कॉलोनियल रूल के समय पे टिम्बर की जरूरत की वजह से बहुत सारे प-, फॉरेस्टों को काट दिया गया। वो फॉरेस्ट पहले ग्रासलैंड बने और ग्रासलैंड के बाद ड्राई लैंड में कन्वर्ट हो गए। इन ड्राई लैंड्स को प्रॉपर ग्रेजिंग इकोसिस्टम में कन्वर्ट किया जा सकता है प्रॉपर गवर्नमेंटल पॉलिसी और कोऑर्डिनेशन के थ्रू। ठीक है, अब यहाँ पे ओवरऑल जो मेन सार है इस आर्टिकल का वो यही है कि भाई ग्रेजिंग इकोसिस्टम में सॉइल में कार्बन सेल होता है और जितना ज़्यादा ग्रेजिंग इकोसिस्टम हेल्दी होगा उतना ही ज़्यादा सॉइल के अंदर कार्बन का सिंक होगा और सॉइल के अंदर कार्बन का सिंक ज़्यादा होगा तो उतना ही एटमॉस्फेयर में कार्बन कम होगा, तो ग्लोबल इन्वायरमेंटल स्टेबिलिटी बन रहेगी। अब एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ट्रेडिशनली इन ग्रासलैंड्स पे जो जानवर घास चरते थे अब उनकी जगह वो जानवर नहीं रह गए। जैसे for example yak ibex, yak ibex Spiti वगैरह के इलाकों में ओवरऑल यहाँ पे घास वगैरह चरते थे। अब मान लो याक आईबेक्स की बजाय डियर आ गया, ठीक है, भेड़ बकरियां आ गई, गाय भैंसें आ गई, याक आईबेक्स घास नहीं चल रहे हैं, उनकी बजाय जो कैटल्स हैं, ठीक है ना, चूंकि नॉर्मल कर आज की डेट में लोग कैटल पालना ज्यादा पसंद करते हैं, फायदा होता है, बकरी है, गाय भैंस है, दूध धोते हैं, उनके गोबर से कंडे पात के खाना बना लेते हैं, बहुत सारी चीजें उनके गोबर को कंडे पात के जाके बायोमास प्लांट में बेच देंगे तो उससे पैसे बन जाएंगे। तो एक क्वेश्चन यहाँ पे ये भी उठता है कि ओवरऑल जो ट्रेडिशनल जानवर थे, वाइल्ड मैमल्स थे, उन वाइल्ड मैमल्स की जगह पे हम लोग डोमेस्टिक लाइव स्टॉक ले आए, तो क्या ये लाइव स्टॉक पुराने वाइल्ड मैमल्स को ग्रेजिंग इकोसिस्टम में रिप्लेस कर सकते हैं? इस बात को लेके थीसिस चल रही है, कोई कॉन्क्रीट पॉइंट यहाँ पे बताया नहीं गया। ठीक है, तो ये ओवरऑल एक आर्टिकल था, मैंने आपके साथ डिस्कस किया। फिर यहाँ पे तीन छोटे-छोटे आर्टिकल्स और हैं, जैसे Asian elephants at risk as they roam outside protected area. तो जो एशियन एलिफेंट्स हैं जिनको आप बोलते हो एलिफास मैक्सिमस, ये ज़्यादातर टाइम प्रोटेक्टेड एरियाज के बाहर बिताते हैं। अब जब ये प्रोटेक्टेड एरियाज के बाहर टाइम बिताते हैं तो एक डेंजरस कॉलिजन कोर्स पे आ जाते हैं लोगों के साथ। जैसे कि फॉर एग्जांपल 102 एलिफेंट्स के ऊपर ट्रैकिंग कॉलर्स लगाए गए, तो इनको ट्रैक किया गया। अब क्या है कि जिन जंगलों के अंदर ये रहते हैं वो जंगल भी बहुत घने हो चुके हैं, इतने घने हो चुके हैं कि उनके ग्रासेस के, बम्बू को, पाम्स को उखाड़ना मुश्किल हो गया है। तो इतने घने जंगलों में भी इन हाथियों को मजा नहीं आता, थोड़ी खुली जगह चाहिए एक हाथी को घूमने के लिए, तो ये जंगल से बाहर निकल आते हैं। अब जब जंगल से बाहर निकल आएंगे तो कहीं ना कहीं हैबिटेशन के बीच में आ जाएंगे, तो जो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट है वो बढ़ जाएगा।
ठीक है, फिर अगला article, astronomers spot brightest ever explosion in deep space. Astronomers ने रिसेंटली एक बहुत ही पावरफुल एक्सप्लोजन को स्पॉट किया। ये जो एक्सप्लोजन है ये गामा रे बर्स्ट है, जिसको बोला गया है G R B two two one zero zero nine है। मोस्ट प्रॉब्ली एक सुपरनोवा की वजह से ये एक्सप्लोजन हुआ है और इस एक्सप्लोजन के बाद पीछे एक ब्लैक होल बना होगा। अभी तक का सबसे बड़ा रिकॉर्डेड, वैसे तो बहुत बड़े बड़े एक्सप्लोजन्स हुए होंगे, ह्यूमन ने कौन सा एक्सप्लोजन ट्रैक किया उसमें से सबसे बड़ा एक्सप्लोजन बताया जा रहा है, बी ओ ए टी इसको बोला जा रहा है, ब्राइटेस्ट ऑफ ऑल टाइम, ऐसा बोला एस्ट्रोनॉमर जिलियन रास्ती नजात ने। इस पर्टिकुलर एक्सप्लोजन के बाद इतनी खतरनाक ब्राइटनेस फैली कि जो गामा रे टेलीस्कोप्स थे उनके डिटेक्टर तक फेल हो गए, इतनी चकाचौंध हो गई वहां, ठीक है। तो ओवरऑल ये जो गामा रे बर्स्ट एक्सप्लोजन, इसको नाम क्या दिया गया, G R B two two one zero zero nine है। फिर अगला, booster shots can protect against Covid variants. तो अभी के लिए क्या है, जो booster shots SARS C O V two के आए हैं वो डेफिनेटली किसी पर्टिकुलर आप कह लो जो नए वेरिएंट्स निकल के आ रहे हैं सार्स सी ओ वी टू के, उनके प्रति ओरिएंटेड नहीं है। बट ये जरूर बोला जा रहा है कि ये जो बूस्टर शॉट्स हैं या फिर जो बीच में ब्रेक थ्रू इन्फेक्शन हो जाता था, ब्रेक थ्रू इन्फेक्शन क्या है आपको पता है, मैंने कई बार बताया, नीचे बताओ कमेंट बॉक्स में। तो अगर आपको ब्रेक थ्रू इन्फेक्शन हुआ है या फिर आपको बूस्टर शॉट्स लगे हैं तो डेफिनेटली आपकी बॉडी की जो एंटीबॉडी प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी होगी ना वो बढ़ जाएगी। तो कल की डेट में कोई नए प्रकार का रिकॉम्पिटेंट या स्ट्रेन भी आपकी बॉडी में आ जाता है तो भी आपकी बॉडी पहले से तैयार होगी उस पर्टिकुलर वायरस स्ट्रेन से लड़ने के लिए। ये ऐसी यहाँ पे एक थ्योरी बताती है। और आज का आखिरी आर्टिकल, न्यू ओमिक्रॉन सब लीनिएजेस। देखिए एक नया रिकॉम्बिनेंट इस समय पे इंडिया में फैल रहा है, इंडिया क्या पूरे एशिया में फैल रहा है, इसका नाम है एक्स बी बी रिकॉम्बिनेंट। देखिए क्या है, दुनिया भर में सार्स सी ओ वी टू के रिकॉम्बिनेंट्स और आप कह लो जो भी उनके सब वर्जन्स बन रहे हैं उनको स्टडी किया जा रहा है। 49 रिकॉम्बिनेंट लीनेजेस को अब तक डिटेक्ट किया गया। रिकॉम्बिनेंट्स होते क्या है, तो viruses that have a mixed genome, each part of the mix derived from the parent genome. जैसे पहले जो वायरस था, पहले वायरस का जो जेनोम था और एक दूसरे वायरस का जेनोम, दोनों आपस में मिले, उन्होंने कोई नया ही रिकॉम्बिनेंट बना दिया। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जो एक्स बी बी लीनिएज इस समय पे एशिया में प्रोलिफरेट कर रहा है, ये ओमिक्रॉन सब लीनिएजेस बी जे वन और B A two point seven five से मिलके बना है। इस समय पे जो रिकॉम्बिनेंट लीनिएज है एक्स बी बी, ये एशिया के बहुत सारे रीजन्स में फैल रहा है। ये जो यूरोप और नॉर्थ अमेरिका है, they are seeing an emergence of Omicron variants, specially B Q one and its sub lineages. मतलब दुनिया भर में ओवरऑल रिकॉम्बिनेंट्स और नए सब लीनेजेस कोरोना वायरस के पैदा हो रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। हालांकि अच्छी बात यह है कि जितने भी रिकॉम्बिनेंट्स नए पैदा हुए हैं ये बड़े स्केल पे इन्फेक्शन नहीं कॉज कर पा रहे। अभी के लिए अगर आप देखो ग्लोबल डाटाबेसेस के हिसाब से तो एक्स बी बी जेनोम बहुत हद तक पाया गया। अगस्त 2022 में कोलकाता में पाया गया। इनफैक्ट महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटका, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, राजस्थान, तमिलनाडु, यहाँ हर जगहों से ये एक्स बी बी जेनोम का वायरस पाया गया, जो कि बी जे वन और B eight point two, B A two seventy five से मिलके बना है। तो रिकॉम्बिनेंट्स बहुत सारे पाए जा रहे हैं, सब लिनेजेस बहुत सारे पाए जा रहे हैं। हम बस खुश इस बात से हो सकते हैं कि कोई भी बड़े स्केल पे इन्फेक्शन नहीं कॉज कर रहा। So thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा।